बिस्पिल्लाहिरह्माने रहीम, असलाम अलेकुम, मेरा नाम मिस हीना है, कैसे हैं आप लोग बच्चों? अच्छा, आज हम पढ़ेंगे क्लास सीनियर के इसलामियत के सवाल जवाब, हम क्लास में पढ़ चुके हैं, आज हम दुबारा से रिवाइस करेंगे, ठीक है, सवाल नमबर पहला, आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, जी, हम सब का मालिक कौन है? सवाल नमबर पहला है, हम सब का मालिक कौन है? इसका जवाब है, हम सब का मालिक अल्ला ताला है, मैं फिर से रिपीट करवाती हूँ आपको, सवाल नमबर वन, हम सब का मालिक कौन है? जवाब हम सब का मालिक अल्ला ताला है सवाल नमबर दो हमें हर वक्त कौन देख रहा है? जवाब है हमें हर वक्त अल्ला ताला देख रहा है इसका जवाब है हमें हर वक्त अल्ला ताला देख रहा है सबसे पहले नबी कौन है? सबसे पहले नबी कौन है? जवाब हजरत आदम आले –सलाम किलास में हमने बहुत अच्छे से बढ़ा हुआ है, सब को याद भी है आज हम सिर्फ रिपीट कर रहे हैं तो सबसे पहले नबी कौन है? इसका जवाब है حضرت آدم علیہ السلام जी अब हम पढ़ेंगे सवाल नमबर चार सबसे आखरी नबी कौन है सवाल नमबर चार है सबसे आखरी नबी कौन है जवाब हमारे प्यारे नबी حضرت मुहम्मस صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم सबसे आखरी नबी है हमारे प्यारे नबी हजरत मुहम्मस صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم सवाल नमबर पांच अल्ला ताला ने नबीों को क्यों भेजा जवाब अल्ला ताला ने नबीों को क्यों भेजा जवाब अल्ला ताला ने इनसानों की हिदायत के लिए नबीों को भेजा अल्ला ताला ने इंसानों की हुडायत के लिए भेजा सही सवाल नमबर 6 पढ़ेंगे अब हमारे प्यारे नभी। कहां पैदा हुएं हमारे प्यारे नभी, हजरत मुहम्द ﷺ कहां पैदा हुएं। जवाब पढ़ें, मेरे साथ हमारे प्यारे नभी, हजरत मुहम्द ﷺ मक्का मकरमा में पैदा हुएं। हमारे प्यारे नबी हजरत मुहम्मद ﷺ मक्का मुकर्मा में पैदा हुए सवाल नमबर साथ अल्ला ताला सबसे जादा किस से महबबत करता है जवाब अल्ला ताला सबसे जादा हमारे प्यारे नबी ﷺ से महबबत करता है जवाब पढ़ेंगे हमारे प्यारे नबी ﷺ से महबबत करता है सवाल नमबर आठ ये हमारा आखरी सवाल है आज का अल्ला ताला की आखरी किताब कौन सी है अल्ला ताला की आखरी किताब कौन सी है कुरान मजीद सबके घर में होती है सबको पता है आप सब पढ़ते हैं सिपारा तो ठीके अल्ला ताला की आखरी किताब कौन सी है कुरान मजजी आज हमने इसलामियत क्लास सीनियर आज हमने इसलामियत की तक पढ़े है और आप सब इसको घर में आप सब के पास लेबसे आप सब पढ़ेंगे ठीके इस वीडियो को दुबारा देखिएगा अल्ला हाफिज अपना खयार रखें घर पे रहें महफूज रहें खुश रहें